दोस्तों 21 साल में आये सदिकारी बनना हम सभी का खुआब होता है क्योंकि वो सभी इतिहास लेखते हैं जो कम उम्मर में सिविल सेवा को क्रैक करते हैं निश्यतुरूप से ये हम सभी का सपना है क्योंकि इसका सबसे बड़ा फायदा आपका जो सर्विस पीरेड होता है बहुत लंबा हो जाता है आप देश के लिए धरोगर बन जाते हैं और निश्यतुरूप से जो उसके उच्चतम पद हैं वहां तक पहुंचने की आपको धिकारी, I.S. ओफिसर या I.P.S. ओफिसर बनने का सपना देख रहे हैं और अपने आपको एक रोड मॉडल की रूप में इस्थापित करना चाहते हो दोस्तों तो उसका सबसे अच्छा तरीका है कि 17-18 वर्ष की उम्र जब आपकी होती है तभी से आप इस बात पर ध्यान शुरू कर दें कि आप आसानी से इसकी तैयारी में उतर जाएंगे और अपना जो व्यक्षित तो है इसी के अनुरूप बनाना शुरू कर देंगे यह मैंने सही का दोस्तों 17-18 जब आपकी एज हो जाए तभी से आप UPSC के लिए बहुत संजीता और बहुत ही सीरियस हो जा है जो आपको अंदर तक लेकर जाना है दूसरा जो सबसे बड़ा रीजन है कि आप अपने देश की समस्याओं के साथ जो देश की चनौतियां है जो देश के संगर्श है उनके प्रती एक लगाव स्थापित करें यारी जो चैलेंजिस हैं जो हमारे सेग्मेंट्स हैं उनके कोई सलवस नहीं कि मैंने इस पर क्या पढ़ूं या क्यों पढ़ूं जब आप 17 साल के होते हैं तो सिर्फ आपको उसको पढ़ना है जो भी चीजें जो देश से जुड़ी हुई हैं चाहे वो उसकी पॉलिटी हो चाहे एकनौमी हो चाहे रास्ट में होने वाली कोई भी महत पुर्ण मुद्दे हैं उनको आप एक जरूर अच्छे तरीके से आप इंपुट दीजें अगबारों में कई बार बहुत सी खबरे होती हैं जैसे खेल खिलाडियों की खबरें आप उनको इसकिप कर सकते हैं कहीं पर हत्या हुई कहीं पर लूट हुई आपको ये पताए कि ये मेरे सलवस से जादा रलेटेट नहीं है पर हाँ एडिटोरियल पार्ट जो देश के परमुख मुद्दे हैं इन पर आप अपनी विचारधारा बनाना शुरू कर दिए इसके दो फायदे होंगे पहला फायदा आपको जो भी करेंट में चल रहा है वो आपको इसके जान कैसे करना है क्या करना है ये आप जो है वो धीर धीर करना शुरू कर दिए बारभी क्लास के बाद आप जब ग्रेजवेशन में जाते हैं तो अपने लिए तीन से चार घंटे फिक्स कर लीजे पढ़ाई के लिए कि मेरा सिविल सर्विसेस को इसको देना ही देना है और दिए धीरे आपकी personality develop होती चली जाएगी और 21 साल आते आते आप कोशिश करिए कि जब आप 19 साल के हो या 20 साल के हो तभी से जो आप इसकी एक सघन प्रक्रिया में उतर जाईए यानि इसको पढ़ना शुरू कर दीजे जैसे आप किसी इंस्टूट के साथ जोड़ सकते हैं online courses के साथ जोड़ सकते हैं अपने college के teacher की help ले सकते हैं या अगर आपके घर में कोई civil सेवक हो उसकी भी आप मदद ले सकते हैं जिससे आपको एक रास्ता मिलता रहे कि मैं कैसी पढ़ाई कर रहा हूँ मेरा answer writing कैसा है मुझे क्या क्या चीज़े करनी है इसके साथ साथ जो अगली महत्तपूर्ण चीज़ है वो लगातार योग, exercise और ध्यान के माध्यम से अपने दिमाग को condition करके रखिए क्योंकि इस समय आपको college का pressure और आपके UPSC का pressure दोनों रहेगा और इस pressure को अगर जेलने में सबसे ज़्यादा कोई आपकी मदद कर सकता है तो वो आप सोयम है अपने आपको motivate रखिए, अपने aim को अपने सामने रखिए और ये सोचिए कि 21 साल में I.E.S. बन कर या बहुती कम हो में I.E.S. बन कर मैं राष्ट की कितनी सेवा कर सकता हूँ, राष्ट के लिए कितना बहतरीन काम कर सकता हूँ और आने वाली पीडिया मुझे मेरे काम के लिए याद रखेंगी, दोस्तों जब ये धे होगा तो आपके अंदर एक जुनून पैदा होगा और ये जुनून आपको कठिन से कठिन दबाव में भी बहतरीन से बहतरीन performance करने के लिए प्रेडित करेगा, आज की ये तकलीफ कल को आपको नेशन का हीरो बना सकती है, लो लोग आपके पीछे भाग रहे हैं, लोग आपकी जैजेकार कर रहे हैं, साधी साथ आप अपने राष्ट के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं, उसकी समस्याओं को सुलजा सकते हैं, आगे जा सकते हैं, दोस्तों ये एक बहुत महत्तपूर प्रणाव है, अगर आप इन चीज सकते हैं, और कोई दुनिया की ऐसी ताकत नहीं है, जो आपको आपकी मनजिल पर पहुंचने से रोक सकें, ये बात हमेशा सकते हैं, बस विश्वास जो होता है, पहले यहां होता है, फिर यहां होता है, इन दोनों को जोड़ दीजे और अपने विश्वास के बीज को अपन में विश्वास करते हैं, अगर हां तो बढ़ चलते हैं